इतिहास बताता है कि सेकेंड वोल्ड वार के बाद में अमेरिका और रश्या एक कोल्ड वार में चले गए थे अंतरेश्क यानि की स्पेस में भी जाना शुरू किया इनोंने और ये सोचा कि चान पर भी कब्दा कर लेंगे लेकिन हमारे प्राइम मिनेस्टर पंडित नहरू इंडिपेंडेंट खायल के इनसान थे उनको किसी का साइड नहीं लेना था इस पसमंदर को ध्यान में रखते हुए शेलेंडर जी ने बहुत ही आइडिया से अपनी मधुबाला को ही चान बना दिया और क्या खूबसूरत गाना लिख दिया चंदारूस का ना ये जापान का ना ये अमरीकन प्यारे ये तो है हिंदोस्तान का गोरे गोरे मुक पर तूने ऐसा घूंडट डाला आँखों वाले तरस गए देखू मैं पिसमत वाला आहे वा ये चंदारूस का ना ये जापान का ना ये अमरीकन प्यारे ये तो है हिंदोस्तान का ये चंदारूस का ना ये जापान का ना ये अमरीकन प्यारे ये तो है हिंदोस्तान का